अध्याय पाँच, निवेशकों के सात स्तर, audiobook by millionaire minds. मेरे अमीर डैडी ने एक बार मुझसे पूछा था, घोड़ों पर दांव लगाने वाले और शेयर खरीदने वाले में क्या फ़र्क होता है? मैंने जवाब दिया, मैं नहीं जानता। उन्होंने कहा, दोनों में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, इसलिए कभी शेयर मत खरीदना। तुम्हें बड़े होकर अपनी खुद की कंपनी बनाना चाहिए, जिसके शेयर ब्रोकर बेचें और दूसरे खरीदें। मेरे अमीर डैडी की इस बात का क्या मतलब था, यह मुझे काफ़ी समय तक समझ नहीं आया। जब मैं दूसरों को निवेश करने सिखाने लगा, तब कहीं जाकर मैं समझ पाया कि निवेशक कई प्रकार के होते हैं। इस अध्याय के लिए मैं जॉन बदले का विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहूँगा। जॉन को रियल एस्टेट निवेश के क्षेत्र में दुनिया के सबसे प्रतिभाशाली व्यक्तियों में से एक माना जाता है। 25 साल की उम्र के बाद उन्होंने अपने पैसे का प्रयोग किए बिना 130 से ज़्यादा घर खरीदे। 32 साल की उम्र तक वे आर्थिक स्वतंत्रता तक पहुँच चुके थे और उन्हें दोबारा काम करने की ज़रूरत नहीं थी। इसलिए मेरी तरह उन्होंने भी लोगों को शिक्षित करने का निर्णय लिया। परंतु उनका ज्ञान सिर्फ रियल एस्टेट तक ही सीमित नहीं है। उन्होंने अपना कैरियर फाइनेंशियल प्लानर के रूप में शुरू किया था, इसलिए उन्हें वित्त और टैक्स की दुनिया की गहरी समझ है। साथ ही उनमें इसे स्पष्टता से समझाने की अद्भुत योग्यता भी है। उनमें यह प्रतिभा भी है कि वे जटिल या अमूर्त विचारों को इतना आसान बना देते हैं कि वे सबकी समझ में आ जाएं। लोगों को सिखाते समय उन्होंने निवेशकों को छह श्रेणियों में बांटा है। वर्गीकरण का आधार यह है कि निवेश में वे कितने परिष्कृत और उसके व्यक्तियों के गुणा में क्या अंतर है। मैंने उनकी श्रेणियों को संशोधित करके और विस्तृत किया है तथा एक सातवीं श्रेणी को भी शामिल किया है। निवेशकों की दुनिया के बारे में दूसरों को सिखाने में Cashflow Quadrant के साथ ही उनकी श्रेणी विभाजन की विधि ने भी मेरे काफ़ी मदद की है। जब आप विभिन्न स्तरों के बारे में पढ़ेंगे तो शायद आप हर स्तर पर अपने परिचित लोगों को पहचान लेंगे। सीखने का वैकल्पिक अभ्यास। हर स्तर के अंत में मैंने खाली स्थान छोड़ा है, जहां आप उस व्यक्ति या व्यक्तियों का नाम लिख सकते हैं जो आपके हिसाब से उस स्तर पर हों। जब आपको किसी स्तर के बारे में पढ़ते समय लगे कि आप खुद उस स्तर पर हैं, तो आप वहां अपना नाम भी लिख सकते हैं। जैसा मैंने कहा, यह सिर्फ एक वैकल्पिक अभ्यास है। इसका उद्देश्य विभिन्न स्तरों के बारे में आपकी समझ को बढ़ाना है।
इसका लक्ष्य किसी प्रकार से आपके मित्रों को नीचा दिखाना या अपमानित करना नहीं है। धन का विषय राजनीति, धर्म और सेक्स की तरह ही संवेदनशील होता है। इसलिए मैं यह सुझाव देना चाहूँगा कि आप अपने व्यक्तिगत विचारों को व्यक्तिगत ही रहने दें, उन्हें सार्वजनिक रूप से व्यक्त ना करें। हर स्तर के अंत में खाली स्थान सिर्फ इसलिए दिया गया है ताकि आप अच्छी तरह से सीख सकें। यह आप पर निर्भर करता है कि आप इसका प्रयोग करना चाहते हैं या नहीं। अपनी निवेश की कक्षाओं की शुरुआत में मैं अक्सर इस सूची का प्रयोग करता हूँ। इससे सीखने में बहुत मदद मिलती है। इससे बहुत से विद्यार्थियों को स्पष्टता से यह समझ में आ जाता है कि वे वर्तमान पे किस स्तर पर हैं और वे भविष्य में किस स्तर पर पहुंचना चाहते हैं। मैं इसका प्रयोग काफ़ी समय से कर रहा हूँ और मैंने जॉन की अनुमति से उनकी विधि में थोड़ा बहुत संशोधन भी कर दिया है ताकि मैं इसमें अपने अनुभव का प्रयोग कर सकूँ। कृपया सातों स्तरों को सावधानी से पढ़ें। निवेशकों के सात स्तर। स्तर शून्य, जिनके पास निवेश करने के लिए कुछ नहीं है। इन लोगों के पास निवेश करने के लिए धन नहीं होता। वे जितना कमाते हैं उतना खर्च कर देते हैं। कई बार तो वे अपनी आमदनी से भी अधिक खर्च कर देते हैं। इस श्रेणी में वे तथाकथित अमीर लोग भी आते हैं जिनका खर्च उनकी आमदनी के बराबर या उससे अधिक होता है। दुर्भाग्यपूर्ण बात यह है कि 50% वयस्क इस श्रेणी में आते हैं। क्या आप स्तर शून्य के निवेशकों को जानते हैं? तो आप उनका नाम कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। स्तर एक, कर्ज लेने वाले। ये लोग उधार लेकर अपनी वित्तीय समस्याएं सुलझाते हैं। अक्सर वे उधार लिए धन से निवेश भी करते हैं। उनका वित्तीय नियोजन इस तरह होता है कि वे पीटर से उधार लेकर पॉल की उधारी चुकाते हैं। धन के क्षेत्र में वे शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सिर घुसा लेते हैं और यह आशा तथा प्रार्थना करते हैं कि सब कुछ सही हो जाएगा। हालांकि उनके पास कुछ संपत्तियां हो सकती हैं, परंतु हकीकत यह है कि उन पर बहुत ज़्यादा कर्ज होता है। अधिकांश मामलों में वे धन और खर्च की आदतों के बारे में सचेत नहीं होते। उनकी हर मूल्यवान वस्तु के साथ कर्ज जुड़ा हुआ होता है। वे भावना में बहकर क्रेडिट कार्ड का अंधाधुंध प्रयोग करते हैं। जब क्रेडिट कार्ड का कर्ज ज़्यादा हो जाता है तो वे उस कर्ज को दीर्घकालीन होम इक्विटी लोन में बदल देते हैं ताकि उनके क्रेडिट कार्ड का हिसाब चुकता हो जाए और वे दोबारा खर्च कर सकें। अगर उनके मकान का मूल्य बढ़ जाता है तो वे इक्विटी पर दोबारा कर्ज ले लेते हैं या फिर एक ज़्यादा बड़ा और महंगा मकान खरीद लेते हैं। वे मानते हैं कि रियल एस्टेट का मूल्य हमेशा बढ़ता ही रहेगा।
अगर उनसे पूछा जाए कि उनकी समस्या क्या है, तो वे कहेंगे कि उनकी आमदनी कम है। वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा आने से उनकी समस्याएं सुलझ जाएंगी। चाहे वे कितना ही ज़्यादा कमाते हों, वे कर्ज में गहराई तक डूबे रहते हैं। उनमें से अधिकांश को यह एहसास ही नहीं होता कि आज वे जितना धन कमा रहे हैं, वह आंकड़ा पहले उन्हें बहुत बड़ी रकम या सपने की तरह लगता था, परंतु आज जब उन्होंने अपने सपने की आमदनी हासिल कर ली है, फिर भी यह पर्याप्त नहीं है। वे ये नहीं देख पाते कि समस्या उनकी आमदनी या इसका अभाव नहीं है, बल्कि धन संबंधी उनकी आदतें हैं। कुछ लोग अंततः गहराई में विश्वास करने लगते हैं कि उनकी स्थिति निराशाजनक है और वे हार मान लेते हैं। इसलिए वे अपने सिर को कर्ज के दलदल में अधिक गहराई तक धंसा लेते हैं और वही चीज़ें दोहराते रहते हैं। उधार लेना, सामान खरीदना और खर्च करने की आदतों पर उनका कतई नियंत्रण नहीं होता। जिस तरह भुक्कड़ आदमी उदास होने पर लगातार खाता है, उसी तरह ये लोग उदास होने पर लगातार खर्च करते हैं। वे खर्च करते हैं, उदास होते हैं तथा इसके बाद और ज़्यादा तेज़ी से खर्च करते हैं। अक्सर धन को लेकर उनकी अपने प्रियजनों से बहस होती रहती है। वे इस या उस चीज़ को खरीदने की अपनी आवश्यकता को तर्कपूर्ण साबित करने की कोशिश करते हैं। वे अपनी आर्थिक हालत को पूरी तरह से नज़रअंदाज करते रहते हैं और अभिनय करते हैं कि किसी दिन उनकी धन संबंधी समस्याएं जादू से गायब हो जाएंगी या उनके पास हमेशा मनचाही चीज़ों पर खर्च करने के लिए पर्याप्त धन रहेगा। हो सकता है कि इस स्तर का निवेशक अमीर दिखे, हो सकता है उसके पास बड़े घर और चमचमाती कारें हों हो, परंतु अगर आप गहराई से जांच करेंगे तो आप पाएंगे कि वे उधार लेकर सामान खरीदते हैं। हो सकता है कि बहुत सा धन वे कमाते हों, परंतु वास्तविकता में वे वित्तीय बर्बादी से सिर्फ एक व्यावसायिक दुर्घटना की दूरी पर होते हैं। मेरी क्लास में एक बार एक पूर्व बिजनेसमैन मालिक ने भाग लिया। वह जमकर कमाओ जमकर खर्च करो का जीवन दर्शन पर चलता था, परंतु बरसों तक उसके पास आभूषणों की दुकानें की समृद्ध चेन भी थी। परंतु अर्थव्यवस्था में अचानक मंदी आई और उसका बिजनेस एक झटके में गायब हो गया। बहरहाल उसके कर्ज गायब नहीं हुए। छः महीने में भी छः महीने से भी कम समय में उसके कर्ज ने उसे निगल लिया। वह मेरी क्लास में नए जवाबों की तलाश में आया था, परंतु वह यह बात मानना तो दूर, इस पर विचार करने को भी तैयार नहीं था कि वह और उसकी पत्नी स्तर एक के निवेशक थे।
वह बी क्वाड्रेंट से आया था और वह आई क्वाड्रेंट में अमीर बनने के सपने देख रहा था। वह इस विचार को जकड़े हुआ था क्योंकि वह सफल बिजनेसमैन था, इसलिए वे उन्हीं फॉर्मूलों का इस्तेमाल करके निवेश की दुनिया में भी वित्तीय स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहता था। वह उस व्यक्ति का आदर्श उदाहरण है जो यह मानता है कि बिजनेस हो, कि बिजनेसमैन होने के कारण वह आसानी से निवेश की दुनिया में सफल हो सकता है, परंतु यह सही नहीं है क्योंकि बिजनेस और निवेश के नियम एक से नहीं होते। जब तक ये निवेश बदलना ना चाहें, उनका वित्तीय भविष्य अंधकारमय है, बशर्ते वे किसी अमीर व्यक्ति से विवाह ना कर लें जो इन आदतों को झेलने के लिए तैयार हो। क्या आप स्तर एक के निवेशक को जानते हैं? तो आप उनका नाम कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। स्तर दो, बचत करने वाले। ये लोग नियमित रूप से धन की छोटी मात्रा आमतौर पर जमा करते हैं। उनका धन किसी कम जोखिम और कम ब्याज वाले साधन में जमा होता है, जैसे मनी मार्केट चेकिंग अकाउंट, बचत खाता, एफडी या सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट सीडी। अगर उनका कोई व्यक्तिगत रिटायरमेंट खाता होता है तो वह बैंक में ही होता है या फिर म्यूचुअल फंड कैश अकाउंट में। प्राय वे निवेश करने के बजाय बड़ा सामान खरीदने के लिए बचत करते हैं। उदाहरण के लिए नया टीवी, कार, छुट्टियाँ मनाना या अपने बच्चों की शादी के लिए धन जमा करना आदि। वे नकद भुगतान करने में विश्वास करते हैं। वे उधारी और कर्ज से डरते हैं। इसके बजाय वे बैंक में धन जमा होने की सुरक्षा को ज़्यादा पसंद करते हैं। हालांकि वे ये बात नहीं जानते कि मुद्रास्फीति और टैक्स के बाद वर्तमान आर्थिक माहौल में बचत के परिणाम नकारात्मक होते हैं। इसके बावजूद वे ज़्यादा जोखिम लेने की इच्छुक नहीं होते हैं। शायद उन्हें इस बात की जानकारी नहीं है कि अमेरिकी डॉलर 1950 से अब तक अपना 90% मूल्य गंवा चुका है और हर साल उसका मूल्य बैंक के बाजार और हर साल उसका मूल्य बैंक के ब्याज के दर से ज़्यादा तेज़ी से घटता जा रहा है। उनके पास अक्सर बीमा पॉलिसियां होती हैं क्योंकि उन्हें सुरक्षा की भावना से लगाव होता है। इस समूह के लोग अक्सर चवन्नियाँ बचाने में और अपने सबसे मूल्यवान संपत्ति यानी समय को बर्बाद करते हैं। वे अखबार के कूपन काटने में घंटों बिताते हैं और फिर सुपरमार्केट की लाइन में लगे लोगों को देरी भी कराते हैं क्योंकि काउंटर पर पहुंचने के बाद उन्हें अपनी इन बचतों के पर्स में खोजने में वक्त लगता है। चवन्नियाँ बचाने की कोशिश करने के बजाय वे उस समय में निवेश करना सीख सकते थे।
अगर उन्होंने 1954 में जॉन टेम्पल के फंड में दस हज़ार जमा किए होते, अगर उन्होंने जॉन टेम्पल फंड के फंड में दस हज़ार डॉलर जमा किए होते और इसके बारे में भूल गए होते तो 1994 में उनके पास 24 लाख डॉलर होते। या अगर उन्होंने 1969 में जॉर्ज सोरोस के क्वांटम फंड में दस हज़ार डॉलर का निवेश किया होता तो उनके अकाउंट में 28 लाख रुपए होते। निवेश के इससे बेहतर और सुरक्षित साधन मौजूद हैं। यह समझदारी भरी निवेश नीति नहीं है कि आप अपने धन को बैंक में रखकर सिर्फ पाँच प्रतिशत धन कमाएँ, जबकि दूसरे लोग पंद्रह प्रतिशत या उससे ज़्यादा कमा रहे हैं। बहरहाल, अगर आप निवेश के अध्ययन करना ही नहीं चाहते हो तो वित्तीय जोखिम को लेकर दहशत में आ जाते हो, तो बचत करना निवेश करने से बेहतर विकल्प है। अगर आप बैंक में ही अपना धन रखते हो तो आपको इसमें ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता और आपके बैंकर आपको पसंद करते हैं। वे ऐसा क्यों नहीं करेंगे? आप बचत खाते में जितना धन जमा करते हो उसके हर डॉलर पर बैंक 10 से 20 डॉलर तक कर्ज लेता है। बैंक जो कर्ज देता है उस पर 19% तक ब्याज वसूल करता है, परंतु बैंक आपको सिर्फ 5% से भी कम ब्याज देता है। हम सबको बैंकर बनना चाहिए। क्या आप स्तर दो के निवेशकों को जानते हो? आप उनका भी नाम कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। स्तर तीन, स्मार्ट निवेशक। इस समूह में तीन तरह के निवेशक होते हैं। इस स्तर का निवेशक निवेश करने की आवश्यकता के बारे में जागरूक होता है। ये लोग कंपनी रिटायरमेंट प्लान 401, SEP, superannuation, pension आदि में भी हिस्सा ले सकते हैं। कई बार वे म्यूचुअल फंड, स्टॉक्स, बॉन्ड या सीमित साझेदारियों में बाहरी निवेश भी करते हैं। आमतौर पर वे बुद्धिमान और सुशिक्षित होते हैं। वे इस देश के दो तिहाई लोग होते हैं, जिन्हें हम मध्य वर्ग के नाम से पुकारते हैं। बहरहाल, निवेश के क्षेत्र में वे अक्सर शिक्षित नहीं होते या उनमें उस चीज़ की कमी होती है जिसे निवेश उद्योग परिष्कार कहता है। वे कंपनी की सालाना रिपोर्ट या कंपनी के प्रॉस्पेक्टस को शायद कभी नहीं पढ़ते हैं। वे ऐसा कैसे कर सकते हैं? उन्हें वित्तीय रिपोर्ट पढ़ने की प्रशिक्षण कभी दिया ही नहीं गया। उनमें से वित्तीय साक्षरता की कमी होती है। हो सकता है उनके पास कॉलेज की बड़ी डिग्रियाँ हों या वे डॉक्टर या लेखपाल हों, परंतु निवेश की जीत और हार वाली दुनिया में बहुत कम लोगों को औपचारिक रूप से प्रशिक्षित या शिक्षित किया जाता है।
ये इस स्तर के तीन मुख्य श्रेणियां हैं। इस स्तर के निवेशक अक्सर स्मार्ट होते हैं, उनके पास अच्छी शिक्षा और अच्छी आमदनी होती है। बहरहाल इनमें निम्नलिखित अंतर होते हैं। स्तर तीन ए, इस स्तर के लोगों का समूह कहता है, मुझे तंग मत करो। उन्होंने खुद को विश्वास दिला दिया है कि वे धन के बारे में नहीं समझते हैं और कभी समझ भी नहीं पाएंगे। वे इस तरह की बातें कहते हैं। क्या आप स्तर तीन ए के निवेशक को जानते हैं? नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। स्तर तीन बी, दूसरी श्रेणी दोषदर्शी की है। ये लोग वे सारे कारण जानते हैं कि कोई निवेश सफल क्यों नहीं होगा। ऐसे लोगों का आसपास रहना खतरनाक है। वे अक्सर बुद्धिमान दिखते हैं, अधिकार पूर्वक बोलते हैं, वे अपने चुने हुए क्षेत्र में सफल होते हैं, परंतु अपनी बौद्धिक मुखौटे के नीचे वे दरअसल डरपोक होते हैं। वे आपको बिल्कुल सटीक तरीका बता सकते हैं कि जितनी तरह के निवेश हो सकते हैं उनमें आप कैसे और क्यों धोखा खाएंगे। उनसे किसी शेयर या निवेश के बारे में राय लेने के बाद जब आप लौटते हैं तो आपको बुरा हाल होता है और आप अक्सर शंका या डर से भरे हुए होते हैं। ये लोग आमतौर पर इन शब्दों के बारे में बार-बार दोहराते हैं, देखिए मैं एक बार पहले ही मूर्ख बन चुका हूँ, अब वे लोग मुझे मूर्ख नहीं बना सकते। वे अक्सर नाम लेते हैं और इस तरह की बातें कहते हैं, मेरिल लिंच में मेरे ब्रोकर या डीन विटर। नाम लेने से उन्हें अपनी गहरी असुरक्षा पर पर्दा डालने में मदद मिलती है। परंतु अजीब बात यह है कि दोषदर्शी अक्सर भेड़ की तरह बाजार में अनुसरण करते हैं। काम धंधे में वे हमेशा वित्तीय पन्ने या वॉल स्ट्रीट जर्नल पढ़ते रहते हैं। वे अखबार पढ़ते हैं और काफ़ी की छुट्टी के समय सबके सामने अपना ज्ञान बघाड़ते हैं। उनकी भाषा नवीनतम निवेश शब्दावली और तकनीकी शब्दों से भरी होती है। वे हमेशा बड़े सौदों के बारे में बात करते हैं, परंतु उनमें उनका जिक्र कभी नहीं आता। वे उन कंपनियों का शेयर के खोज में रहते हैं जिसके बारे में अखबार के पहले पन्ने पर अच्छी खबर छपी हो। अगर खबर के अनुसार शेयर लाभदायक होता है तो वे उसे खरीद लेते हैं। समस्या यह है कि उन्हें देर हो चुकी है, क्योंकि अगर आपको अखबार से खबर मिलती है तो बहुत देर हो चुकी होती है। सच्चे स्मार्ट निवेशक उस खबर को छपने से पहले ही उस कंपनी के शेयर खरीद चुके होते हैं।
दोषदर्शी को यह बात मालूम नहीं होती कि जब बुरी खबर आती है तो वे आलोचना करते हैं और कहते हैं, मैं अब यह बात जानता था। वे सोचते हैं कि वे खेल रहे हैं, परंतु दरअसल वे मैदान से बाहर खड़े दर्शक हैं। वे खेल के मैदान में उतरना तो चाहते हैं, परंतु उनके दिल की गहराई में चोट लगने का डर होता है। उनके लिए सुरक्षा आनंद से ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। मनोचिकित्सक बताते हैं कि दोषदर्शिता डर और अज्ञान का समन्वय है, जिससे दंभ उत्पन्न होता है। ये लोग बाजार के बड़े उतार चढ़ाव में अक्सर देर से अंतर जाते हैं। इसका कारण यह है कि वे भीड़ के समर्थन, वे सामाजिक प्रमाण का इंतजार करते हैं कि निवेश असफल क्यों होगा, परंतु वे आपको यह नहीं बता सकते कि निवेश सफल कैसे होगा। शिक्षा, सरकार, धर्म और मीडिया की दुनिया में ऐसे लोगों की भीड़ पड़ी है। वे गलत कामों और वित्तीय बर्बादी की खबरों को सुनना पसंद करते हैं ताकि वे उनमें नमक मिर्च लगाकर संदेश फैला सकें। निवेश के क्षेत्र में वे सचमुच सोमवार की सुबह की विशेषज्ञ होते हैं जो रविवार को हुए खेल की समीक्षा करते हैं। बहरहाल, वे शायद ही कभी किसी वित्तीय सफलता के बारे में कोई अच्छी बात कहते होंगे। दोषदर्शी की गलत चीज़ें खोजना ज़्यादा आसान लगता है। अपने ज्ञान या साहस की कमी को प्रकट करने से बचने और सुरक्षित रहने का यह उनका तरीका है। मूल दोषदर्शी प्राचीन ग्रीक दार्शनिक थे। लोग उनसे नफरत करते थे क्योंकि योग्यता और सफलता के बारे में उनका दृष्टिकोण आलोचनापूर्ण, तिरस्कार और दंभ का था। उन्हें कुत्ते जैसे लोग कहा जाता था। सिनिक शब्द में ग्रीक भाषा से यह शब्द आया है जिसका अर्थ कुत्ता होता है। जब बात धन की आती है तो कई लोग कुत्ते की तरह व्यवहार करते हैं, हालांकि वे स्मार्ट और अच्छी तरह शिक्षित हो सकते हैं। सावधान रहें, कुत्ते जैसे लोगों को अपने वित्तीय सपने कुचलने ना दें। हालांकि यह सच है कि धन की दुनिया बदमाशों, लुच्चों और ढोंगियों से भरी है, परंतु ऐसे लोग कहाँ नहीं हैं। बहुत कम धन और बहुत कम जोखिम के साथ जल्दी अमीर बनना संभव है, परंतु यह तभी संभव है जब आपकी मेहनत, अध्ययन और समझ के बजाय वे टिप्स या शॉर्टकट के रास्ते पर चलना पसंद करते हैं। वे निवेश के हर क्षेत्र में कूद पड़ते हैं, जिसमें commodities, insurance, public offerings, penny stocks, gas and oil इत्यादि शामिल हैं। वे मार्जिन पुट्स, कॉल्स, ऑप्शन जैसी परिष्कृत निवेश तकनीकों का प्रयोग करना पसंद करते हैं। वे बिना यह जाने कि खेल के मैदान में कूद पड़ते ही खिलाड़ी कौन है और नियम कौन बनाता है।
ये लोग इस दुनिया के सबसे बुरे निवेशक होते हैं। वे हमेशा छक्का मारने की कोशिश में रहते हैं। आमतौर पर वे क्लीन बोल्ड हो जाते हैं। जब उन्हें पूछा जाता है कि निवेश की क्या स्थिति है तो वे हमेशा यही कहते हैं कि लगभग बराबर या थोड़े फायदे में है, जबकि सच्चाई यह होती है कि उन्होंने अपना धन गंवा दिया है, बहुत सा धन, अक्सर बहुत ज़्यादा धन। इस किस्म के निवेशक 90 प्रतिशत से ज़्यादा भर बार धन गंवाते हैं। वे कभी अपने नुकसानों पर चर्चा नहीं करते। उन्हें तो वह फ़ायदेमंद सौदा ही याद रहता है जो उन्होंने छः साल पहले किया था। वे सोचते हैं कि वे उस सौदे में स्मार्ट थे। वे ये नहीं समझ पाते कि वे सिर्फ खुशकिस्मत थे। उन्हें लगता है कि सिर्फ एक बड़ा सौदा हाथ लग जाए तो उनकी राह आसान हो जाएगी। समाज इस व्यक्तियों को लाइलाज जुआरी कहता है। गहराई में देखा जाए तो वे जब धन का निवेश करने की बात आती है तो ये लोग सिर्फ आलसी होते हैं। क्या आप स्तर तीन सी के निवेशकों को जानते हैं? स्तर चार, दीर्घकालीन निवेशक। ये निवेशक निवेश करने की आवश्यकता के बारे में काफ़ी जागरूक होते हैं। वे अपने खुद के निवेश के निर्णय लेने में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। उनके वित्तीय लक्ष्य स्पष्ट होते हैं और उन लक्ष्यों तक पहुँचने के लिए उनके पास एक दीर्घकालीन योजना होती है। वे निवेश खरीदने से पहले अपनी शिक्षा में निवेश करते हैं। वे निरंतर निवेश का लाभ लेते हैं और निवेश करते समय यथासंभव टैक्स का लाभ भी लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वह योग्य वित्तीय योजनाकारों की सलाह लेते हैं। कृपया यह समझ लें कि इस किस्म के निवेशक आमतौर पर बड़े स्तर के निवेशक नहीं होते। बात इसमें बिल्कुल अलग है। यह संदिग्ध है कि वे रियल एस्टेट, बिजनेस, कमोडिटीज या किसी अन्य रोमांचक निवेश में साधन कर रहे हैं। इस ब, इसके बजाय वे दीर्घकालीन नीति अपनाते हैं जिसकी सलाह फाइडेलिटी के मैगलन फंड के पीटर लिंच या वॉरेन बफे ने निवेशक देते हैं। ज़्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश ना करें। बीमा साधनों का प्रयोग समझदारी से करें और सुरक्षा के लिए करें, दौलत बढ़ाने के लिए नहीं। मूल्यांकन के लिए वैनगार्ड इंडेक्स 500 फंड जैसे म्यूचुअल फंड का प्रयोग करना उचित है, जिसने अतीत में दो तिहाई म्यूचुअल फंड से ज़्यादा सफल प्रदर्शन किया है। दस साल के बाद इस प्रकार का फंड आपको 90 प्रतिशत प्रोफेशनल म्यूचुअल फंड के मैनेजरों से अधिक लाभ दे सकता है। परंतु हमेशा याद रखें, कोई भी निवेश 100 प्रतिशत सुरक्षित नहीं होता। इंडेक्स फंड में भी अंदरूनी दुखद दोष होते हैं।
बड़े सौदे का इंतज़ार करना छोड़ दें। छोटे सौदों से खेल के मैदान में उतरें, जैसे मेरा पहला छोटा कॉन्डो जिससे मैंने सिर्फ कुछ डॉलरों के निवेश शुरू किया था। पहले सही या गलत होने के बारे में चिंता ना करें, बस शुरू कर दें। एक बार जब आप कुछ पैसे फंसा देंगे तो आप बहुत ज़्यादा सीखेंगे, परंतु पहले सिर्फ थोड़ा पैसा ही फंसाएं। धन का यह धन को यह मालूम है कि बुद्धि को तेज़ी से कैसे बढ़ाया जा सकता है। डर और झिझक आपको पीछे रोके रहते हैं। आप हमेशा एक बड़े खेल में ऊपर जा सकते हैं, परंतु आप कभी समय और शिक्षा के उस नुकसान की भरपाई नहीं कर सकते जो आपने सही काम करने या बड़ा सौदा करने में इंतज़ार में किया था। याद रखें, छोटे सौदे अक्सर बड़े सौदों तक ले जाते हैं, परंतु उसके लिए आपको शुरुआत करनी होगी। इंतज़ार ना करें, आज ही शुरू कर दें। अपने क्रेडिट कार्ड कम कर दें, विलासिता के खिलौने से मुक्ति पाएं और एक अच्छे नो लॉर्ड म्यूचुअल फंड को फ़ोन करें। हालांकि वास्तव में नो लॉर्ड फंड जैसी कोई चीज़ नहीं होती। अपने प्रियजनों के साथ बैठकर एक योजना तैयार करें, किसी वित्तीय योजनाकार से मिलें या लाइब्रेरी में जाकर वित्तीय नियोजन के बारे में पढ़ें और निवेश के लिए कुछ धन अलग रखना शुरू कर दें, चाहे ये पचास डॉलर प्रति माह हो या आप जितना ज़्यादा इंतज़ार करेंगे, आप अपनी सबसे बहुमूल्य संपत्तियों से भी उतना ही अधिक धन बर्बाद करेंगे। समय की अमूर्त और अनमोल संपत्ति। एक रोचक टिप्पणी, अमेरिका के अधिकांश मिलियनेयर स्तर चार से ही होते हैं। द मिलियनेयर नेक्स्ट डोर पुस्तक में औसत मिलियनेयर का वर्णन करते हुए बताया गया है कि वे फोर्ड टॉरस कार चलाते हैं, किसी कंपनी के मालिक होते हैं और अपनी आमदनी से कम खर्च करते हैं। वे निवेश का अध्ययन करते हैं या मार्गदर्शन लेते हैं। इनके पास एक योजना होती है और वे लंबे समय तक के लिए निवेश करते हैं। जब निवेश की बात आती है तो वे कोई हवाई, खतरनाक या सेक्सी काम नहीं करते हैं। वे सच्चे रूढ़िवादी होते हैं और उनकी अच्छी तरह संतुलित वित्तीय आदतें लंबे समय में उन्हें अमीर और सफल बनाती हैं। जो लोग जोखिम लेना नहीं पसंद करते और निवेश के विषय पर अध्ययन करने में बहुत सा समय बर्बाद करने के लिए होते हैं, वे इस खेल में नहीं होते। उनके पास उनके प्रयास केंद्रित होते हैं, ना कि विभक्त। नियमित रूप से जीतने का उनका एक लंबा रिकॉर्ड होता है और वे कई नुकसान भी झेल चुके होते हैं, जिससे उन्हें वह समझदारी हासिल होती है जो सिर्फ गलतियां करने से उन्हें सीखने से मिलती हैं।
ये वे निवेशक हैं जो रिटेल में निवेश खरीदने के बजाय अक्सर थोक में निवेश खरीदते हैं। वे अपने प्रयोग के लिए अपना खुद के सौदों को इकट्ठा करते हैं या वे इतने परिष्कृत होते हैं कि वे स्तर छः के मित्रों को द्वारा तैयार किए गए सौदों में शामिल हो जाते हैं, जहां पूंजी के निवेश की जरूरत ही नहीं होती है। किस बात से यह निर्धारित होता है कि लोग सोफिस्टिकेटेड या परिष्कृत हैं? उनके पास एक ठोस वित्तीय आधार नहीं होता। उनके पास या तो प्रोफेशन, बिजनेस या रिटायरमेंट की आमदनी होती है या फिर ठोस रूढ़िवादी निवेशकों का आधार होता है। इन लोगों का व्यक्तिगत आय व्यय अनुपात नियंत्रण में होता है, यानी उनकी आय उनके व्यय से बहुत अधिक होती है। निवेश की दुनिया में वे अच्छी तरह शिक्षित होते हैं और सक्रियता से नई जानकारी खोजते हैं। वे सावधान तो होते हैं, परंतु दोषदर्शी नहीं होते और वे हमेशा अपना दिमाग खुला रखते हैं। जोखिम भरे अभियानों में वे अपने 20% से भी कम पूंजी का जोखिम लेते हैं। वे अक्सर छोटी शुरुआत करते हैं, यानी पहले थोड़ा पैसा लगाते हैं, ताकि वे निवेशक जानते हैं कि बुरे आर्थिक समय या बाजार उन्हें सफलता के सर्वश्रेष्ठ अवसर प्रदान करते हैं। वे तब बाजार में प्रवेश करते हैं जब बाकी लोग बाहर निकल रहे होते हैं। वे आमतौर पर जानते हैं कि कब बाहर निकला जाए। इस स्तर पर बाजार से बाहर निकलने की रणनीति बाजार में अंदर घुसने की योजना से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वे अपने खुद के सिद्धांतों और निवेश के नियमों के बारे में स्पष्ट होते हैं। वे कोई भी साधन चुन सकते हैं, real estate, discount paper, business, दिवालिया कंपनियां या स्टॉक के न्यू इश्यू। हालांकि वे आम आदमी से ज़्यादा बड़े जोखिम लेते हैं, परंतु वे जुआ खेलने से नफरत करते हैं। उनके पास योजना और स्पष्ट लक्ष्य होते हैं। वे हर दिन अध्ययन करते हैं। वे अखबार और पत्रिकाएं पढ़ते हैं, निवेश न्यूज़लेटर्स के ग्राहक होते हैं और निवेश के सेमिनारों में हिस्सा लेते हैं। वे अपने निवेशों के मैनेजमेंट में सक्रिय रूप से शामिल होते हैं। उनमें पैसे की समझ होती है और वे जानते हैं कि पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाता है। उनका मुख्य लक्ष्य खर्च करने के लिए अतिरिक्त धन कमाना नहीं होता, बल्कि अपनी संपत्तियों को बढ़ाना होता है। उन्हें जो लाभ होता है उसको वे दोबारा निवेश करते हैं ताकि उनके पास संपत्तियों का ज़्यादा बड़ा आधार तैयार हो सके। वे जानते हैं कि कम टैक्स के साथ अधिक धनराशि प्रदान करने वाला प्रबल संपत्ति आधार बनाना दीर्घकालीन दौलत की राह है।
वे अक्सर यह ज्ञान अपने टैक्स के उद्देश्यों के लिए उनके नाम पर कुछ नहीं होता। इसके अलावा वे उन रॉबिन हुड से भी सुरक्षित होते हैं जो अमीरों से लेकर गरीबों को देने में विश्वास करते हैं। हालांकि वे किसी चीज़ के स्वामी नहीं होते, परंतु कॉरपोरेशंस के माध्यम से वे हर चीज़ को नियंत्रित करते हैं। वे उन कानूनी समूहों को नियंत्रित करते हैं जो उनकी संपत्तियों के स्वामी होते हैं। उनके पास व्यक्तिगत संचालक मंडल होता है जो उनकी संपत्तियों के प्रबंधन में उनकी मदद करता है। वे उनसे सलाह लेते हैं और सीखते हैं। इस अनौपचारिक मंडल में बैंकरों, अकाउंटेंट्स, वकीलों और ब्रोकर्स की टीम होती है। वे अच्छी प्रोफेशनल सलाह पर थोड़ा धन खर्च करते हैं क्योंकि उन्हें ना सिर्फ अपनी दौलत बढ़ाना है बल्कि उसे परिवार, मित्रों, कानूनी मुकदमों और सरकार से बचाना भी है। दुनिया से विदा होने के बाद भी वे अपनी दौलत का नियंत्रण करते रहते हैं। इन लोगों को अक्सर धन रक्षक कहा जाता है। मौत के बाद भी वे अपने कमाए धन के भाग्य को संचालित करते रहते हैं। क्या आप स्तर पाँच के निवेशकों को जानते हैं? माना जाता है स्तर छः के निवेशक ऐसे निवेश तैयार करते हैं जिन्हें दूसरे लोग खरीदते हैं। वे अक्सर दूसरे लोगों को अमीर बनाते हैं, नौकरियां निर्मित करते हैं और घटनाएं घटित करवाते हैं। अच्छे आर्थिक दौर में सच्चे पूंजीपति अमीर बनते हैं, बुरे आर्थिक दौर में और और भी ज़्यादा अमीर बनते हैं। पूंजीपति जानते हैं कि आर्थिक संकट का अर्थ है नए अवसर। जनता की रुचि जागने से बहुत पहले ही वे किसी लाभदायक प्रोजेक्ट, प्रोडक्ट, कंपनी या देश से जुड़ जाते हैं। जब आप अखबार में किसी देश का संकट, युद्ध या विपत्ति की खबरें पढ़ें तो आप आश्वस्त रहें कि सच्चा पूंजीपति वहां जल्दी ही पहुंच जाएगा या पहले ही वहां पहुंच चुका होगा। सच्चा पूंजीपति तब अंदर जाता है जब अधिकांश लोग यह कह रहे होते हैं, दूर रहो। वह देश या बिजनेस संकट में वहां जाना बहुत ज़्यादा खतरनाक है। इस जोखिम के बदले में 100% से अनंत लाभ तक की अपेक्षा की जा सकती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे जानते हैं कि जोखिम का प्रबंधन कैसे किया जाता है और धन के बिना धन कैसे कमाया जाता है। वे ऐसा कर सकते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि धन कोई वस्तु नहीं है, यह तो उनके मस्तिष्क में उत्पन्न विचार है। हालांकि इन लोगों के मन में भी वही डर होते हैं जो सबके मन में हो रहते हैं, परंतु वे इस डर को रोमांच में बदल देते हैं। वे डर को नए ज्ञान और नई दौलत में बदल देते हैं। जीवन में उनका पसंदीदा खेल धन को और अधिक धन में बदलने का खेल होता है।
किसी भी अन्य खेल जैसे गोल्फ, गार्डनिंग या मौज मस्ती के बजाय वे धन के खेल में ज़्यादा प्रेम करते हैं, चाहे वे पैसा कमा रहे हों या गंवा रहे हों। आप उनके मुंह में हमेशा यही बात सुनते हैं, मुझे इस खेल से प्रेम है। इसी वजह से वे पूंजीपति बनते हैं। पांचवें स्तर के निवेशकों पांचवें स्तर के निवेशकों की तरह ही ये भी उत्कृष्ट धन रक्षक होते हैं। इस स्तर के अधिकांश लोगों का अध्ययन करते समय आप अक्सर पाते हैं कि वे अपने मित्रों, परिवार, चर्च और शिक्षा के प्रति उदारता दिखाते हैं। कुछ प्रसिद्ध लोगों को देखें जिन्होंने प्रख्यात शिक्षा संस्थानों की स्थापन की है स्थापना की है। रॉकफेलर ने शिकागो यूनिवर्सिटी बनाने में मदद की और जेपी मॉर्गन ने हार्वर्ड का धन कमाने से भी अधिक के लिए प्रेरित किया। जिन अन्य पूंजीपतियों ने संस्थानों को स्थापित करने के लिए अपना नाम दिया, वे हैं वैंडरबिल्ट, ड्यूक, स्टैनफोर्ड। वे न सिर्फ उद्योग के बल्कि शिक्षा के भी सिरमौर हैं। आज सर जॉन टेम्पलटन धर्म और आध्यात्मिकता के क्षेत्र में उदारता और दान देते हैं। जॉर्ज सोरोस अपनी पसंदीदा संस्थाओं को करोड़ों डॉलर दान देते हैं। इसके अलावा फोर्ड फाउंडेशन और जेटी फाउंडेशन ने भी भूले और टेड टर्नर को, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ को एक बिलियन डॉलर देने का वचन दिया है। हमारे स्कूलों, सरकार, चर्च और मीडिया के बहुत से बौद्धिक दोषदर्शी और आलोचक भले ही पूंजीपतियों की बुराई करते हैं, परंतु सच्चे पूंजीपतियों ने बहुत कुछ दिया है। पहला, आप किस स्तर के निवेशक हैं? अगर आप जल्दी अमीर बनने के बारे में सचमुच गंभीर हैं तो निवेश के सात स्तरों को पढ़ें और बार बार पढ़ें। जब भी मैं इन स्तरों के बारे में पढ़ता हूँ तो मैं हर बार सभी स्तरों में अपनी थोड़ी बहुत छवि देखता हूँ। मैं न सिर्फ अपनी शक्तियों को पहचान जाता हूँ, बल्कि जैसा जिग जिगलर कहते हैं, मैं उन चरित्र की दोषों को भी पहचान जाता हूँ जो मुझे पीछे रोके रखते हैं। वित्तीय दौलत की राह आपकी शक्ति को बढ़ाने और आपके चारित्रिक दोषों को दूर करना है, और ऐसा करने का रास्ता यह है कि पहले आप उन्हें पहचानें और यह ढोंग ना करें कि आप में कोई दोष ही नहीं है। हम सब अपने बारे में सर्वश्रेष्ठ सोचना चाहते हैं। अपने अधिकांश जीवन में मैंने छः का पूंजीपति बनने का सपना देखे हैं। जब से मेरे अमीर डैडी ने मुझे स्टॉक चुनने वाले और घोड़े पर दांव लगाने वालों के बीच में समानता के बारे में बताया था, तब से मैं यही बनना चाहता था। परंतु इस सूची के विभिन्न स्तरों का अध्ययन करने के बाद मैं उन चारित्रिक दोषों को देख सकता था जो मुझे पीछे रोके हुए थे।
हालांकि आज मैं स्तर छः के निवेशक के रूप में काम करता हूँ, परंतु इसके बावजूद मैं सातों स्तरों को बार बार पढ़ता रहता हूँ और खुद को सुधारने के लिए मेहनत करता रहता हूँ। मैंने स्तर तीन से अपनी चारित्रिक दोष पाए जो अक्सर दबाव के समय हावी हो जाते हैं। मेरे अंदर का जुआरी अच्छा था, परंतु यह बुरा भी था। अपनी पत्नी और मित्रों के मार्गदर्शन तथा अतिरिक्त शिक्षा के द्वारा मैंने तत्काल अपनी चारित्रिक दोषों को दूर करना शुरू किया और उन्हें शक्तियों में बदला। स्तर छः के निवेशक के रूप में मेरी प्रभावकारिता तत्काल सुधर गई। यहाँ आपके लिए एक और सवाल है। दूसरा, निकट भविष्य में आप किस स्तर के निवेशक बनना चाहते हैं? अगर दूसरे सवाल का जवाब सही है जो पहले सवाल का है, अगर दूसरे सवाल का जवाब वही है जो पहले सवाल का है, तो आप वही हैं जहां आप होना चाहते हैं। अगर आप निवेशक के रूप में जहां हैं वहीं खुश हैं, तो इस पुस्तक को आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उदाहरण के लिए, अगर आप आज स्तर चार के ठोस निवेशक हैं और स्तर पाँच या छः के आगे बढ़ने के लिए आपकी कोई इच्छा नहीं है, तो आगे ना बढ़ें। जीवन के सबसे महान खुशियों में से एक वहाँ सुखी रहना है जहाँ आप हैं। बधाइयाँ। चेतावनी, जिस स्तर पाँच या छः के निवेशक बनने का लक्ष्य बनाया है, उसे वहाँ पहुँचने से पहले स्तर चार के निवेशक से भी गुजरना होगा। धन्यवाद। अब हम आपको अगले अध्याय में बताएंगे कि धन को आंखों से नहीं देखा जा सकता, उसको जिस चीज़ से देखा जा सकता है, आप वह अगले अध्याय में पढ़ेंगे।
Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.